कि तुरस्कार शाजियों आप सबीक अपने युदू चैनल मास्टर स्टर्ड़ी प्लासिते हुआ है इसलिए आपनी शुपागत है कि हमारी गड़िदी से की जो परक्षाएं की सिंप्रिमेगेशन सब्सक्राइब को प्रक्षाएं और हमें पहले आपसे वादा किया था कि आ आप अगर इन कप्षाओं में लगाता बने रहते हैं तो आपको आने वाले समय में जो भी कत्यों की परिक्षाएं हो रही है इनने मिश्चित रूप से सत्क्रतिशत सपरता दिलाना है वाले हैं तो लेके आ रहे हैं में एक्ष्पोर्सन जो हमारा है आज का प्लास का आपका प्लास थी एंटु 1-1 थी जो प्लास से और यह अलजेब्रा भी है इसमें और हूर सिम्पलिक्टी के सभी है जो दों का इूज्ची में वह रहा है तो फिस पोर्सन हो पर्स्टा हो स्ल्टें कर अच्टाएं नोले पो को सिंप्री कर सकता है सो इस पोसिन में क्या रणाई कि यहां तर जा हो जाएगा एक्स प्लस वन आपका अगर किसी भी पैक्शन के साथ वर अगर आपका डियक्टिटी प्लस या प्लस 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 प् a भ़ए सब्सर्सक्டा सब्सक्राइब सब्सक्राइब 10 X plus 1 X plus 3 upon X plus 2 into X plus 4 upon X plus 3 and ещё X plus 5 upon X plus 4 और हम यहां पे अभी जेख नेगे जरेरल कोई कोई से लुखत हमारे कान्श हो है जैसे कि X plus 2 से X plus 2 आपका ट्राम के ऐसे हो गया, X plus 3 से आपका X plus 3 से आपका X plus 4 से आपका X plus 4 गया है, आपका क्या बचाया है, सर नमरेक्टर में तो बचाया है X plus 5, X plus 5 और सर जो टैनमरेक्टर है हमारा पूसले है, बचाया है X plus 1, that is your final answer, छीख है, clear, चलते हैं next question के बचाया, तो हमारा जो next question है, हम उसकी और बढ़ते हैं, next question कहरा हमारा, 1 upon root 3 plus root 4 plus 1 upon root 4 plus root 5 plus 1 upon root 5 plus root 6 plus 1 upon root 6 plus root 7 plus 1 upon root 7 plus root 8 plus 1 upon root 8 plus root 9, अगर कोई भी student first time किसी exam को face करना चारा है, तो इतने बड़े question को देख के डर जाएगा, और इसमें अगर rationalization किसी बच्चे को थोड़ा भूत भी match कनो ले जाए तो वो rationalization process को use करेगा, और complete को solve करने की कोशिश करेगा, लेकिन उसमें क्या होता हमारा time waste होगा, तो मैं एक question मे है, इसमें एक step को हम first वाले को clear करते है, then after सारे steps same stage रहेंगे, तो को यहां पर क्या है, सभी में one one का difference है, root four, root five, root five, root six, root six, root seven, so more, so हम यहां पर क्या करता है, कि first वाले को clear करके बतारा हम आपको, root three plus root four, आप इसको क्या करते है, rationalization करते है, यानि परमेकरन करते है, च्योंक करते है, क्या खर दिया, multiply कर दिया है, root three minus root four, clear, so root root three minus root four, मैंने यहां पर multiply कहा है, तो क्या रह고 करते है, root three minus root four, next, clear, यहाँ पर क्या रहेगा, a plus b into a minus b, यह यहां इसका रहेगा, three سकार रहेगा, root three के स्क्वायर यानि के हमारा 3-4 माइनस 4 के स्क्वायर करोगे तो आपका क्या मिलेगा आपको मिलेगा भी या 4 3-4 यानि-1 और हमें जो उपर नंबर मिलेगा रूट 3-4 और डिवाइड मेरेगा minus 1, minus 1 को उपर लेके जाएगा तो हमारा मिलेगा root 4 minus root 3, यह हमें मिलता first step से, symmetry सारे step में हमें यहीं मिलेगा, जो बड़े वाला number वो आगे हो जाएगा, छोटे वाला number पीछे हो जाएगा, तो हमें जो steps मिलते जा रहे हैं, हम उनको लिखेंगे यहाँ पर, मैं इसको erase करने जा रहा हूँ हमें जो मिलते जाएगे step वो मिलेंगे, मैं root 4 minus root 3 clear, फिर आपको next मिलेगा, root 5 minus root 4, clear next रहेगा हमारा root 6 minus root 5 clear, root next one root 7 minus root 6 root 6, आगे वाले को मैं नीचे लिख रहा हूँ root 8 plus root 8 minus root 7 and root 9 minus root 8 यह हमें मिलेगा, अब देखको कौन कौन आपका ट्रम कैंचल हो रहा है सरेक तो plus root 4 से यह हमारा minus root 4 cancel हो गया, root 5 से root 5 cancel हो गया, root 6 से हमारा root 6 cancel हो गया root 7 से हमारा root 7 cancel हो गया, root 8 से हमारा root 8 cancel हो गया, अब आपके पास कौन कौन से ट्रम बची है तो dear student, आपके पास ट्रम बची है एक तो बचा है root 9, root 9 को क्या लिख सकते हो आप root 9 और यहाँ पे बचा है minus root 3 root 9 को हम लिख सकते है 3 और minus root 3 as it is, और यह यह हमारा हो जाएगा finally answer clear, समिध में आ गया हो गया एक बार इसको skip करके वापिस revise करके देखेंगे मैंने focus किया है complete का primary करन ना करें complete का rationalization करेंगे तो only step आप बिल्कुल सही कर रहे हैं लेकिन competition classes में क्या होता है हमें question को solve भी करना है within timing उसमें timing को भी focus करना है और maths एक ऐसा subject है जो आपको 100% marking भी करवा सकता है बट उसको अगर आपने गलत तरीके से solve किया maths को तो दूसरे subject के number भी कटवा सकता है, चुकि इसमें अगर आप question को गलत वे से करेंगे तो वो time consume करेगा answer भी नहीं आएगा तो आपको क्या करना है कि इसका first step का परेमेगी करन करके देखना आपको answer मेला root 4 minus root 3 आगे के step में भी same answer वहीं मिलेंगे root 5 minus root 4 root 6 minus root 5 और फिर आप इनको cancellation करेंगे भी same step रहेंगे opposite sign के साथ वो cancel हो जाएंगे आपका मिलेगा root 9 minus root 3 and root 9 का आपके पास square root हो जाएता है 3 minus root 3 और इस type के question जो होते है आपके NTSC exam और जो SSC, CHSL level के जो होते हैं उनमें आते हैं जो कि ये time consuming question होते हैं clear so next question के और बढ़ते हैं चलते हैं हमारे third question के और आज की class के हमारा third question है if 2 equals to x plus 1 upon 1 plus 1 by 3 plus 1 by 4 is given then what is the value of x तो x की value हमारी क्या रहेगी ठीक है इस question को हमें attempt करना है यहां पर हम एक जो value given है इसी का ही use करना है और then after आपको finding the value of the x के लिए so यह question है हम इस question को हल करने के लिए हमें क्या खाते है कि जो x वाली value है यहां पर 2 plus x यहां पर तो कोई issue नहीं है हमें इस trump को solve करना है और examiner जो भी हमें exam लेता है वो हमें time waste करवाने के लिए या फिर हमें fail करवाने के लिए लेता है क्योंकि pass करना होता तो हमें direct job दे देता और one plus one upon यहां पर देखो भई फोर फ्रीजाट ट्वैल ट्वैल प्लस वन मैं directly add करूंगा भी फोर फ्रीजाट ट्वैल ट्वैल प्लस वन थार्टीन अपॉन फोर होगे ठीक है अब यहां पर फ्रेक्शन अपॉन फ्रेक्शन है तो नीचे वाली का करेंगे रेसिप्रोकल करेंगे तो इस वन बिकम्स फोर अपॉन थार्टीन यह बन जाएगा नेक्स्ट स्टैप में आपका एक्स प्लस वन अपॉन फ्रेक्शन फोर अपॉन थार्टीन के लिए अब इसको क्या करना है फिर शे वन के साथ है डो रहा है तो थार्टीन फोर 17 हो गया तो इक्वल्स टू एक्स प्लस वन अपॉन थार्टीन फ्लस फोर यानिकी 17 अपॉन थार्टीन अगें रेसिप्रोकल करेंगे इस स्टैप का 1 अपॉन 17 अपॉन 13 इसका अगें रेसिप्रोकल करेंगे तो तो आएगा हमारा टू इक्वल्स टू एक्स प्लस थार्टीन बिटाइ simple है यहाँ पर x की value find करनी है तो other number को side change कर दीजी x equals to 2 minus 13 upon 17 that's clear 17 को इधर बेज़ेंगे तो 17 तूजा 34 minus 13 upon 17 यहाँ पर x की value हमारी find हो जाएगी यहाँ पर find होगे भी 4 minus 3 4 minus 3 1 and 3 minus 1 2 21 upon 71 that's becomes your value और अगर answer आपको mix fraction form में given है यारी मिश्र बीन में given है तो मिश्र बीन में देदेंगे 17 वंजा 17 remaining 4 upon 17 1 upon 1 and 4 upon 17 that's your answer that's clear so move on question next so move on question next यह question जो हमारा कह रहा है 2x upon 1 plus 1 upon 1 plus x upon 1 minus x equals to 1 then what is the value of x to x का मान क्या रहेगा अगर आपको यह question अगर given है तो इस question में देखो solution कैसे करना आपको इस question में solve कैसे करना है आपको यहां पे जो भी denominator है आपको देखो recently question में आपको जो समझाना चाहरा हूँ यहीं चमझाना चाहरा हूँ यह जो question है x plus 1 minus x इसमें क्या करना आपको सीधे इनी को add करना अगर 1 के साथ add हो रहा है तो सीधे numerator को denominator में add कर दिया करो simple काम आप यहां पर जैसे आप इसको add करोगे एक्स के लिए रूगे ना वही एक्स वन माइनस एक्स तो आपका आगया क्या एक्स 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 करोगे तो 1-x आ जाएगा हमारा ओपर की ओर तो आप करेगा 2x अपों 1 plus 1-x 1 and 1 becomes 2 and 2x 2x upon 2-x equals to 1 अभी आप यहां पर cross multiply कर सकते हैं cross multiply करेंगे तो आप answer हो जाएगा 2x को 1 शे multiply करेंगे तो this one is your x 2x को 1 शे multiply करेंगे तो सर आएगा हमारे 2x ही आएगा clear और आप इसको 2-x को 1 शे multiply करेंगे तो क्या आएगा 2-x ही आएगा 2-x ही आएगा that one clear x को अभी साइड में लेके आएगे left साइड में तो 2x plus x equals to 2 and 3x equals to 2 and x equals to 2 3 चला जाएगा डिवाइड में 2 upon 3 that is your answer clear that so next question जो आज की हमारी क्लास का आखरी question रहने वाला है इस question को देखते है question क्या कहा रहा है if one a upon b equals to 3 by 2 then what is the value of a square plus v square upon a square minus b square इस type के जो भी questions रहते हैं उसमें आपको कोई भी एक ratio तो गीवन होता है कोई भी दो terms का और आपको से square पूच सकता है square का संपूच सकता है cube का संपूच सकता है cube का difference पूच सकता है different types के इसमें question बना देता है इसमें क्या करना है आपको क्या करना है simply पहले जो आपको find करना है उसको आपको अपने जो value given है उसके coding बनाना है मेरे पास इस question को solve करने के दो तरीके है दोनों ही तरीके बता हूँगा जो आपको best लगता है वो मेरे को आप comment में बताएंगे कि आपको कौन सा तरीका best लगा है ठीक है तो हमारा first method है first method is saying that आपको a upon b key value है तो आपको उसमें भी a upon b ही चाहिए आपको क्या करना है यहां पर जो question given है a square plus b square and a square minus b square आपको क्या करना है इसमें जो भी आपको चाहिए यानि कि हमें b divide में चाहिए तो b divide में कैसे आएगा तो हम यहां पर क्यों होना b square का divide दे ले numberator and denominator दोनों में चोंकि दोनों में अगर आप divide देंगे तो इस पे कोई effective नहीं आएगा तो मैंने यहां पर यहां पर क्या कर दिया दिया बी square का और यहां मैंने b square का दिया कि लिए हुआ यह तो b square से b square cancel हो गाए यहां पर भी B square cancel हो गया है तो अब हमारा question क्या बढ़ा है A plus B the whole square plus 1 divided by A square upon sorry A upon B और उसका square minus 1 यह हमारा question बढ़ा है अब A upon B की सारा में value given है तो हम इसमें क्यों हो ना A upon B की value को put कर लेते हैं A upon B की value given है 3 upon 2 3 upon 2 then square plus 1 and 3 upon 2 and whole square minus 1 minus 1 और हमारा जो answer हो जाएगा वो क्या हो जाएगा 3 by 2 का square क्या हो जाएगा 9 by 4 9 upon 4 plus 1 and 9 upon 4 minus 1 यहां पे 4 add हो जाएगा बच्चों 4 add करेंगे तो 9 plus 4 upon 4 3 by 2 इसमें आपको क्या करना है A की value 3 put कर ले B की value 2 put कर ले इस portion में आप put कर दे जहां पे आपको यह दिख रहा है A की value हम 3 put करेंगे तो 3 का square हो जाएगा हमारा और B की value हम 2 put करेंगे तो B क्या हो जाएगा हमारा यानि 2 का square हो जाएगा 2 का square That's clear Same here 3 का square minus 2 का square 2 का square हो जाएगा Clear So 3 का square 9 9 Plus 4 9 plus 4 And 3 square 9 minus 4 9 plus 4 आपका 13 And 9 minus 4 आपका 5 That is your answer So आप guys मेरे को comment करके बताएगे आपको इस question में कौन सा method best लगा है ठीक है अगर आपका content आपको अमारा content अच्छा लग रहा है तो please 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 दोस्तों अपने दोस्तों के पास भी इसको share करें अब चैनल को like करें सबस्क्राइब कर लेजे ताकि आपको आने वाली जो भी वीडियों सबसे पहले आपको मिले Thank you मिलते हैं next class में